Hello everyone welcome to Sonam classes आज हमारा टॉपिक है calculation of coefficient of correlation in group data इस टॉपिक पर हमने पहले भी एक वीडियो में डिस्कस किया था, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। उसमें आपको फ्रीक्वेंसी बनाना सिखाया था फ्रीक्वेंसी टेबल बनाई थी कॉरिलेशन टेबल बनाई थी और उसको सॉल्व किया था। तो वो पार्ट वन ज़रूर देखना, जिन्होंने नहीं देखा। अब हम पार्ट टू स्टार्ट करते हैं। अब देखो, हमारा ग्रुप डाटा में कॉरिलेशन के कॉफिशिएंट का फॉर्मूला तो हमने पढ़ा था तो एक बार दोबारा देख लेते हैं कि फॉर्मूला क्या है। R is equal to N summation F D X D Y minus summation F D X summation F D Y by में under root N summation F D X square minus में समेशन एफ़ डी एक्स का whole square N summation F D Y का whole D Y square minus में समेशन एफ़ डी वाई का होल स्क्वायर। तो हमें इनके लिए किस किस चीज़ की नीड पड़ती है? एन की, summation F D X D Y की, समेशन एफ़ डी एक्स की, समेशन एफ़ डी वाई की, summation F D x square की, summation F D Y square की। तो ये हमारा एक तरह से फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन का टॉपिक है कि जब हमें फ्रिक्वेंसी हो सकता है गिवन हो और हो सकता है गिवन ना हो। तो जब हम पार्ट वन में हमने किया था, वहाँ हमें फ्रिक्वेंसी गिवन नहीं थी, हमें डाटा गिवन था, हमने उसे खुद से इंटरवल में कन्वर्ट करके फ्रिक्वेंसी को फाइंड आउट किया था। आफ्टर दैट हमने कॉरिलेशन टेबल बनाई थी। तो आप पहले वो वीडियो ज़रूर देखना, अगर नहीं देखी है, अगर देख ली है तो ठीक है, नहीं देखी तो पहले वो देखना, तभी आपको अच्छे से क्लियर होगा। वहाँ आपको छोटे छोटे स्टेप सब कुछ बताए हैं कि किस तरह से टेबल ड्रॉ करते हैं, कहाँ पर इंटरवल लेना होता है और कहाँ नहीं लेना होता। तो चलो अब हम वो क्वेश्चन लेंगे जिसमें हमें पहले से फ्रीक्वेंसी गिवन है। लेकिन आपको मैंने पार्ट वन में एक चीज़ बोली थी कि अगर आपका क्वेश्चन इस तरीके से गिवन हो कि आपको हॉरिजेंटली एक्स ना दे रखा हो और आपको वर्टिकली एक्स दे रखा हो और हॉरिजेंटली वाई दे रखा हो, लेकिन हमने पार्ट वन में क्या पढ़ा था कि हमारा हॉरिजेंटली हम एक्स लेंगे और वर्टिकली हम वाई लेंगे। तो देखते हैं कि ऐसे क्वेश्चन को कैसे करना होता है। तो स्टार्ट करते हैं। जैसे ये रहा question, calculate the Karl Pearson coefficient of correlation. अब हमें देखो पहले से डाटा दे रखा है और ये फ्रीक्वेंसीज भी दे रखी हैं, लेकिन ये हमारा y को शो कर रहा है और ये हमारा x को शो कर रहा है। लेकिन हमने जो टेबल बनानी सीखी थी पार्ट वन में, तो हमने वहाँ पर ये चीज़ डिसाइड करी थी कि हम एक ही पैटर्न फॉलो करेंगे। हम जब भी फ्रीक्वेंसी वाला क्वेश्चन करेंगे तो हम x को यहाँ लिखा करेंगे और y को यहाँ लिखा करेंगे। तो हम अपनी टेबल को पहले ठीक कर लेते हैं, फिर उसके बाद अपना क्वेश्चन को स्टार्ट करेंगे। तो देखो टेबल ठीक करने के लिए मैंने क्या किया, सबसे पहले x को देखा। X के इंटरवल क्या है, जीरो से ट्वेंटी, ट्वेंटी से फोर्टी और फोर्टी से सिक्सटी। तो मैंने यहाँ दे दिया जीरो से ट्वेंटी, ट्वेंटी से फोर्टी और फोर्टी से सिक्सटी। ठीक है, तो आप क्या करो, बस टेबल को आपने रोटेट कर देना है। जो हॉरिजेंटली लिखा हुआ उसे वर्टिकली लिख दो, जो वर्टिकली लिखा हुआ उसे हॉरिजेंटली लिख दो। आप यहाँ पर मेरा ये क्या था हॉरिजेंटली, तो मैं इसे वर्टिकली लिख देती हूँ टेन से ट्वेंटी फाइव, फिर हमारा क्या है? ट्वेंटी फाइव से फोर्टी, फिर हमारा क्या है? फोर्टी से फोर्टी फाइव। अब पहली लाइन देखो ऐसे लिखी हुई है ना वर्टिकली, इसे हॉरिजेंटली लिख दो, क्या आ जाएगा? ये हमारा डाटा आ जाएगा टेन फोर और सिक्स। अगर यूं करेंगे तो इधर आएगा, और अगर ऐसे उतारेंगे टेन फाइव थ्री तो आप यूं लिखोगे टेन फाइव थ्री, वर्टिकली था ना। अच्छा, अब सेकंड वाला हमारा वर्टिकली कौन है? फोर फोर्टी और एट, तो इसको मैं ऐसे लिख दूंगी फोर फोर्टी और एट। फिर अगला कौन है वर्टिकली? सिक्स नाइन और फिफ्टीन, तो इसको मैं ऐसे लिख दूंगी। देखो चाहे तो ऐसे लिख लो या फिर ऐसे भी कर सकते थे, जैसे टेन फोर सिक्स था ना, ये हॉरिजेंटली था तो इसे वर्टिकली लिख दिया, फिर ये हॉरिजेंटली था इसे वर्टिकली लिख दिया, फिर ये हॉरिजेंटली था वर्टिकली। यानी कि वो जो हमें टेबल गिवन थी ऐसे कि हमारा वाई ऊपर था एक्स नीचे था, लेकिन हमने वहाँ पार्ट वन में सीखा था कि हम एक ही पैटर्न अपने माइंड में सेट करेंगे कि हम एक्स को यहाँ लेंगे वाई को यहाँ। तो मैंने टेबल को ही क्या किया, रोटेट कर दिया, जो हॉरिजेंटल था उसे वर्टिकल ही कर दिया, जो वर्टिकल था उसे हॉरिजेंटल कर दिया। तो अब हमारा क्वेश्चन हमारे सामने रेडी हो चुका है। ये है हमारे एक्स के डाटा और ये है हमारे वाई के डाटा, और ये हमें सारी क्या दे रखी है, फ्रीक्वेंसी। यानी कि हमारा एक स्टेप तो इन्होंने खुद ही दे दिया, फ्रीक्वेंसी पहले से दे दी जो कि हमने उस क्वेश्चन में बनाई थी, यहाँ पर हमें बनाने की नीड है, पहले से दे दी। अब हम क्या करेंगे, सीधा अपनी कॉरिलेशन टेबल के पास चलते हैं। आपको बनानी सिखाई थी तो मैं आपके सामने टेबल इस टाइम पर बना कर लाई हूँ कि आपको वहाँ पार्ट वन में सिखा दिया था किस तरीके से बनाना है। तो स्टार्ट करते हैं। आ, देखो कॉरिलेशन टेबल मैंने पहले से ही ड्रॉ कर दी कि आपको कैसे करना है। टू लाइंस यहाँ खींचनी थी, फिर टू लाइंस यहाँ, और यहाँ पर आपको बताया था किस हिसाब से हमें लाइंस लेनी होती है। अब जैसे एक्स के अंदर हमारे देखो कितने इंटरवल हैं, एक्स के अंदर हमारे थ्री इंटरवल थे, तो मैंने यहाँ पर एक उसके लिए ले लिया जीरो से ट्वेंटी का, एक ट्वेंटी से फोर्टी का और एक फोर्टी से सिक्सटी का। तो थ्री लाइंस हमने यहाँ पर भी ले ली, तीन बॉक्स ले लिए। इसी तरह से वाई में भी हमारे कितने हैं, तीन इंटरवल हैं, तो देखो वाई का भी यहाँ पर हमने इसी तरह से तीन बॉक्स बना दिए। फिर आपको सिखाया था मैंने यहाँ पर हमें क्या करना होता है, एक मिड वैल्यू के लिए लाइन बनानी होती है, एक डीएक्स के लिए लाइन बनानी होती है और एक डीएक्स स्क्वायर के लिए। तो आपको उस वीडियो में एक एक छोटी छोटी चीज़ भी बताई थी, इसीलिए आप पहले पार्ट वन देखना अगर आपने नहीं देखा है तो, नहीं तो खाली पार्ट टू देखकर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होंगे। पार्ट वन में आप पहले सब कुछ देख कर आओ। चलो अब स्टार्ट करते हैं अपना क्वेश्चन। अभी हमें इस फ्रीक्वेंसी की नीड नहीं है तो इसको बाद में लेंगे जब फ्रीक्वेंसी की नीड होगी। तो सबसे पहले हमें क्या चीज़ चाहिए थी, सबसे पहले हमें ये चीज़ चाहिए थी कि हम मिड वैल्यूज़ लेंगे, तो हम अपने एक्स इंटरवल के पास गए, ठीक है। अब मिड वैल्यू कैसे लेंगे, जीरो से ट्वेंटी के बीच की मिड वैल्यू क्या होती है, टेन, ठीक है। इसी तरह से ट्वेंटी से फोर्टी की मिड वैल्यू क्या होती है, थर्टी, और इसी तरह से फोर्टी से सिक्सटी के बीच की मिड वैल्यू क्या होती है, फिफ्टी।
ठीक है, हमने ले ली पहले ये, हमारी ज़ीरो से ट्वेंटी और अगर आपको ना पता चल रहा हो तो आपको बताया था इन दोनों को ऐड करके टू से डिवाइड कर दो, दोनों को ऐड, लेकिन इसमें साफ़ दिखाई दे रहा था। फिर उसके बाद dx कैसे बनाना था? आपको अपनी मिड वैल्यूज़ में से एक एज्यूम मीन चूज़ करना था तो वो हमने बीच वाला चूज़ कर लिया, वो हमारा कौन आ गया? ए और यहाँ dx का फॉर्मूला हमने बनाया, क्या था? X माइनस ए बाई में क्या बताया था? कि इंटरवल्स के बीच में गैप कितना है? ट्वेंटी तो बस आपको ये लिखना था कि हमारा dx कौन है, यहाँ पर जो a है वो हमारा थर्टी है और यहाँ और कुछ नहीं करना, क्योंकि हमने ये चीज़ सीखी थी कि जहाँ a लिखा हुआ है वहाँ सामने लिखो ज़ीरो और ऊपर लिख दो नेगेटिव काउंटिंग और नीचे लिख दो पॉजिटिव काउंटिंग। तो हमारा dx भी बनकर रेडी हो गया। dx स्क्वायर कैसे बनेगा? इसका होल स्क्वायर कर दो, इस वाली टर्म का स्क्वायर किया वन आ गया, इस टर्म का स्क्वायर किया ज़ीरो आ गया, इस टर्म का स्क्वायर किया वन आ गया। तो हमने अपने एक्स वाले डाटा की सब कुछ चीज़ें ठीक करके रख ली। अब हम गए इनके पास। अब टेन से ट्वेंटी फाइव के बीच की मिड वैल्यू, अब ज़ीरो से ट्वेंटी के बीच में तो आसानी से दिख रही थी, अब इसमें आसानी से दिख तो रही नहीं है, तो कैसे सिखाया था? आप दोनों को ऐड करो, टेन और ट्वेंटी फाइव को ऐड करो, कितना आएगा? थर्टी फाइव। थर्टी फाइव की टू से डिवाइड करो, थर्टी फाइव की टू से डिवाइड करोगे तो कितना आ रहा है? सेवनटीन पॉइंट फाइव। तो हमारी पहली मिड वैल्यू क्या आ गई? Seventeen point five. Thirty five की टू से डिवाइड कर ली। अच्छा, अब देखो इसकी मिड वैल्यू भी नहीं पता चल रही, तो हम क्या करेंगे, ट्वेंटी फाइव और फोर्टी को पहले ऐड करेंगे। ऐड करो, कितना आ गया? Sixty five. सिक्सटी फाइव की टू से डिवाइड करो, टू से डिवाइड करोगे तो कितना आ रहा है? Thirty two point five. इसी तरह से 40 और 55 के बीच की हमने मिड वैल्यू निकालनी है, तो कैसे निकालेंगे? 40 और 55 को ऐड करेंगे, 40 और 55 को ऐड किया तो कितना आ गया? 95। 95 की टू से डिवाइड करो, तो जब आप इसकी डिवाइड करोगे टू से तो ये आपका आ रहा है 47.5। तो हमने अपनी वाई वाले इंटरवल्स की भी मिड वैल्यू निकाल कर रख ली। ठीक है, अब मिड वैल्यू निकालने के बाद हमें क्या करना है, डी वाई बनाना है। अब डी वाई बनाने के लिए आपको ए लेना होता है, तो मैंने इसका ए चूज़ किया, यानी कि ए वाई, जैसे कि ये मेरा ए एक्स था, तो यहाँ से ए वाई की वैल्यू डाल दो, तो क्या आ जाएगी, y minus A. What is A? A is thirty two point five और डिवाइडेड बाय गैप कितने का है, टेन से ट्वेंटी फाइव के बीच में गैप। गैप पता करना हो तो क्या करा करो, अपर लिमिट में से लोअर लिमिट माइनस करके गैप पता कर लिया करो। ट्वेंटी फाइव में से टेन गया फिफ्टीन, तो यहाँ पर गैप हमारा कितना था, फिफ्टीन। ठीक है, अब आपको क्या सिखाया था डी वाई बनाने के लिए, सामने क्या लिखो, जीरो, ऊपर क्या करो नेगेटिव काउंटिंग, नीचे क्या करो पॉजिटिव काउंटिंग। अब डी वाई स्क्वायर कैसे बनेगा, इस एलिमेंट का स्क्वायर कर दो, इस एलिमेंट का स्क्वायर कर दो, इस एलिमेंट का स्क्वायर कर दो। तो ये चीज़ हमने वहाँ पर अच्छे से सीखी थी, हमने यहाँ पर भी कर ली।
अब क्या करा था? अब याद करो, हमने एक्स इंटरवल के पास गए थे और उसको कहा था कि आप अपनी फ्रीक्वेंसी दो। तो जो एक्स इंटरवल्स हैं, ये है ना तो इसकी फ्रीक्वेंसी भी इसके सामने लिखेंगे। तो अब फ्रीक्वेंसी वाली टेबल लेकर आते हैं। अब टेबल ले आए, लेकिन इसमें तो फ्रीक्वेंसीज हर इंटरवल की अपनी अपनी है। तो जब मुझे ज़ीरो से ट्वेंटी के इंटरवल की चाहिए तो मैं क्या करूँगी, यहाँ पर इनका पहले टोटल कर दूँगी, ठीक है? तो मैं गई ज़ीरो से ट्वेंटी वाले इंटरवल में, इसकी क्या क्या फ्रीक्वेंसी है? टेन है, फोर है, सिक्स है। ऐड करो, टेन और फोर, फोर्टीन फोर्टीन और सिक्स, ट्वेंटी। इधर से भी ऐड करो, नाइन और फाइव, फोर्टीन फोर्टीन को फोर्टी में ऐड करा, फिफ्टी फोर। फिर इधर से गए, यहाँ से ऐड किया, यहाँ आ गया फिफ्टीन और थ्री, एटीन एटीन और एट कितना हो गया, ट्वेंटी सिक्स। तो हमारे एक्स वाले इंटरवल की फ्रीक्वेंसी रेडी होकर आ गई, ठीक है। कितनी आई है? ट्वेंटी, फिफ्टी फोर और ट्वेंटी सिक्स। ये थे ना हमारे एक्स इंटरवल, देख लो ये रहे हमारे एक्स इंटरवल। तो इसकी फ्रीक्वेंसी टोटल क्या आई है? ट्वेंटी आई है, फिफ्टी फोर आई है, ट्वेंटी सिक्स आई है। तो जाकर पुट कर दो, ट्वेंटी आई है ज़ीरो से ट्वेंटी वाले इंटरवल की, ठीक है। और ट्वेंटी से फोर्टी वाले इंटरवल की फ्रीक्वेंसी कितनी आई है? फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर डाल दो। फोर्टी से सिक्सटी, फोर्टी से सिक्सटी वाले इंटरवल की कितनी है? ट्वेंटी सिक्स, तो यहाँ पर उसके सामने ट्वेंटी सिक्स डाल दो, ठीक है। अब वाई वाला कहेगा कि मुझे भी दो, तो इसका टोटल यहाँ करके रख लेते हैं। चलो इसको ऐसे ऐड किया, टेन और फाइव फिफ्टीन, फिफ्टीन और थ्री कितना हो गया? एटीन। इसी तरह से एट और फोर कितना हो गया? ट्वेल्व, और ट्वेल्व को जब हमने फोर्टी में ऐड किया तो ये हमारे पास कितना आ गया? फिफ्टी टू। इसी तरह से जब हमने इन्हें ऐड किया नाइन और सिक्स फिफ्टीन, फिफ्टीन और फिफ्टीन कितना हो गया? थर्टी। तो आप देख पा रहे हो टेन से ट्वेंटी फाइव के इंटरवल की फ्रीक्वेंसी कितनी है? एटीन। तो आप टेन से ट्वेंटी फाइव इंटरवल के सामने इसकी फ्रीक्वेंसी पुट कर दो, कितनी आई है? एटीन। इसी तरह से ट्वेंटी फाइव से फोर्टी की कितनी है? फिफ्टी टू। तो ट्वेंटी फाइव से फोर्टी के सामने क्या कर दी? फिफ्टी टू। इसी तरह से अगला है फोर्टी से फिफ्टी फाइव कितनी है? थर्टी। फोर्टी से फिफ्टी फाइव की क्या पुट कर देंगे? थर्टी। ठीक है, अब हमने यहाँ से अपनी फ्रीक्वेंसी भी उतार ली। अब क्या क्या चीज़ें चाहिए थी? एफ डी एक्स चाहिए था। अब आप देख पा रहे हो एफ वाली लाइन कहाँ है? ये, और डी एक्स वाली लाइन कहाँ है? ये। अगर मैं इस वाली लाइन की, इस वाली लाइन की, इस वाली लाइन से मल्टीप्लाई कर दूंगी तो मेरा एफ डी एक्स बन जाएगा। चलो करो, यहाँ है मेरा ट्वेंटी और यहाँ है मेरा माइनस वन। ट्वेंटी की माइनस वन से मल्टीप्लाई करी कितना आ गया? माइनस ट्वेंटी। इसी तरह से यहाँ है मेरा फिफ्टी फोर और यहाँ मेरा है ज़ीरो। फिफ्टी फोर की जीरो से मल्टीप्लाई करी तो कितना आ गया? ज़ीरो। इसी तरह से यहाँ है मेरा ट्वेंटी सिक्स, यहाँ है मेरा वन। ट्वेंटी सिक्स की वन से मल्टीप्लाई करी कितना आ गया? ट्वेंटी सिक्स। तो आप देख पा रहे हो एफ डी एक्स का मतलब था एफ वाली लाइन एक्स सीरीज की एफ वाली लाइन की डी एक्स वाली लाइन से मल्टीप्लाई कर दो। अब आगे देखो अगली लाइन ने क्या कहा है? एफ वाली लाइन की डी एक्स स्क्वायर वाली लाइन से मल्टीप्लाई कर दो। और एफ भी कौन सा? एक्स सीरीज का। तो एक्स सीरीज का एफ है ये, ठीक है। और एफ सीरीज का डी एक्स स्क्वायर कौन है? ये, यानी कि इस वाली लाइन की इस वाली लाइन से मल्टीप्लाई करनी है। करो, ट्वेंटी की वन से करी ट्वेंटी। फिर इसी तरह से फिफ्टी फोर की किससे मल्टीप्लाई करी? ज़ीरो से ज़ीरो आ गया। फिर इसी तरह से ट्वेंटी सिक्स की किससे करी? वन से। तो यहाँ कितना आ गया? ट्वेंटी सिक्स। तो आप देख पा रहे हो एफ डी एक्स स्क्वायर भी रेडी हो गया। सेम इसी तरह से ये मेरा कौन है? एफ। मुझे क्या चाहिए? एफ डी वाई। तो एफ डी वाई की किससे मल्टीप्लाई करूंगी? इस एफ वाली लाइन की इस डी वाई वाली लाइन से मल्टीप्लाई कर देती हूँ। करो, एटीन की माइनस वन से करी तो कितना आ गया? माइनस एटीन। इसी तरह से फिफ्टी टू की किससे करी? जीरो से, तो कितना आ गया? जीरो। थर्टी की किससे करी? वन से, तो कितना आ गया? थर्टी। ठीक है, अब अगली लाइन क्या कह रही है? एफ की किससे मल्टीप्लाई करो? डी वाई स्क्वेयर से। एफ वाली लाइन देखो कौन है? ये। और डी वाई स्क्वेयर वाली लाइन कौन सी है? ये। करो, एटीन की वन से करी एटीन, फिफ्टी टू की जीरो से करी जीरो, थर्टी की वन से करी थर्टी। बस अब मेन है कि अब F D X D Y कहाँ से लाएं? वो तो ये कहेगा कि एफ की डी एक्स और डी वाई दोनों से मल्टीप्लाई होगी तो यहाँ लिखा जाएगा, इसी तरह से यहाँ और इसी तरह से यहाँ। अब वो जो हमने टेबल हमें गिवन मिली थी ना, अब उसके पास वापस जाते हैं। गए। अब आप देख रहे हो ये जो रेड वाला लिखा हुआ है, यानी कि ये जो हमारा सारा पोर्शन लिखा हुआ है यहाँ से, ये ये जो पूरा पोर्शन हमारा रेड वाला लिखा हुआ है, यानी कि ये वाली चीज, इसको हम एज it is, ये जो हमारे बॉक्स बने हुए हैं ना, देखो ये बॉक्स, यानी कि ये वाली चीज यहाँ से इस बॉक्स में एज it is put करना है, जैसे भी लिखा हुआ है टेन फाइव थ्री। और ध्यान से मैंने क्या कहा था, यहाँ पर तीन नंबर आने होते हैं तो बीच में लिखना और थोड़ा सा छोटा लिखना, फोर फोर्टी और एट। इसी तरह से सिक्स नाइन और फिफ्टीन। बस इस टेबल का काम हो गया। इस टेबल का काम क्या होता है, एक बार यहाँ एफ देना, यहाँ एफ देना और यहाँ बीच का डाटा इस बीच वाली जगह से देना। हो गया इस टेबल का काम। अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन के पास। तो आप देख पा रहे हो ये जो अभी अभी मैंने चीज़ें लिखी हैं, ये ये फ्रीक्वेंसी है, ये भी फ्रीक्वेंसी है, ये भी फ्रीक्वेंसी है, यानी कि ये एफ है। ठीक है, अब एफ क्या कह रहा है सुनो, यहाँ पर जो हम नंबर देंगे ना, यहाँ क्या देंगे, डी एक्स और डी वाई, यानी कि इस जगह पर वो नंबर आएगा जो डी एक्स की डी वाई से मल्टीप्लाई करके आएगा। जैसे कि देखो, आप पहले अपनी डी एक्स वाली लाइन देखो कौन है, ये है, ठीक है। डी वाई वाली लाइन कौन सी है, ये आपने क्या करना है, हर बॉक्स में जाकर उस एलिमेंट के सामने जो डी एक्स होगा, उस एलिमेंट के सामने जो डी वाई होगा, उनकी जो मल्टीप्लाई है यहाँ ऊपर लिखनी है। क्योंकि मैंने आपको कहा था कि यहाँ पर तीन नंबर आते हैं, यहाँ पर और यहाँ पर भी आएगा, यहाँ पर भी आएगा एक नंबर, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर, यहाँ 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 और यहाँ। जिसमें से ये तो कौन थे? आपके एफ थे, हर बॉक्स का एफ है ये, ठीक है। और यहाँ कौन आएगा? डी एक्स और डी वाई। चलो मल्टीप्लाई करते हैं। इस लाइन, इस बॉक्स का सामने डी एक्स कौन है? माइनस वन, और इस बॉक्स के सामने डी वाई कौन है? माइनस वन। तो माइनस वन की माइनस वन से मल्टीप्लाई करके यहाँ लिख दो, कितना आया है? वन लिख दिया। चलो अब इधर आओ, इस बॉक्स के सामने डी एक्स कौन है? जीरो, और इस बॉक्स के सामने डी वाई कौन है? माइनस वन। माइनस वन के जीरो से मल्टीप्लाई करी जीरो। इधर आओ, इस बॉक्स में आओ, इस बॉक्स में सामने डी एक्स कौन है? वन, और सामने डी वाई कौन है? माइनस वन, तो कितना आ गया? माइनस का वन, ठीक है। अब इधर आओ, इस बॉक्स के सामने डी एक्स कौन है? माइनस वन, और इस बॉक्स के सामने डी वाई कौन है? जीरो, तो कितना आ गया? जीरो। इधर आओ, इस बॉक्स के सामने डी एक्स कौन है? जीरो, और डी वाई भी कौन है? जीरो, तो जीरो आ गया। इस बॉक्स के सामने डी एक्स कौन है? वन, और डी वाई कौन है? जीरो, तो जीरो आ गया। आगे चलो, इस बॉक्स के सामने डी एक्स कौन है? माइनस वन, डी वाई कौन है? वन, तो कितना आ गया? माइनस वन। इसी तरह से इस बॉक्स के सामने डी एक्स कौन है? जीरो, और वन यहाँ पर हो गया डी वाई में, तो जीरो की वन से मल्टीप्लाई करी जीरो। इस बॉक्स के सामने डी एक्स कौन है? वन, और डी वाई कौन है? वन, तो वन की वन से मल्टीप्लाई करी वन आ गया। तो फाइनली मैंने डी एक्स डी वाई की वैल्यू ऊपर सबकी निकाल कर रख ली है, हमारे पास ये आ गया। अभी अभी मैंने आपको क्या कहा कि ये है आपका एफ, ठीक है, और ये है आपका डी एक्स डी वाई। तो जब एफ वाले की डी एक्स डी वाई से मल्टीप्लाई होगी तो क्या बन जाएगा? एफ डी x D Y. तो इस बॉक्स का एफ है ये, ठीक है, और इस बॉक्स का डी एक्स डी वाई है ये, समझ रहे हो। तो जब इस वाले की इस वाले से मल्टीप्लाई होगी तो जो मल्टीप्लाई करके आएगा वो हमें सारों का इस बॉक्स में डालना है। हर बॉक्स का जो भी मल्टीप्लाई करके आएगा, हर बॉक्स का अपना मल्टीप्लाई वाला यहाँ लिखेंगे, तो वो हमारा F D x D Y ready हो जाएगा। तो ठीक है, लिखते हैं। मैंने करी यहाँ पर मल्टीप्लाई, किसकी करी? टेन की, यहाँ पर वन से करो। तो जब ये एफ वाले किससे करी तो टेन की वन से करी टेन, फिर आगे चलो फाइव की जीरो से करी, फिर थ्री की माइनस वन से करी, फिर इधर चलो फोर की ज़ीरो से करी, फोर्टी की ज़ीरो से करी, एट की ज़ीरो से करी, फिर सिक्स की माइनस वन से करी, माइनस सिक्स, नाइन की ज़ीरो से करी, ज़ीरो, फिफ्टीन की वन से करी, फिफ्टीन। समझ गए? यानी कि इस वाली लाइन का F D x D Y ये भी है, F D x D Y ये भी है और F D x D Y ये भी है। तो बस आप इस वाली लाइन में क्या करो, इस वाली लाइन के F D x D Y को जोड़ दो। क्या है इसका? Ten plus zero minus six, तो कितना हो गया टेन में से सिक्स क्या? फोर। तो इस लाइन का F D x D Y ready. अब इस लाइन में चलो, इस लाइन का ये कौन सा है? बॉक्स में देखो ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, तो ऐड करेंगे तो कितना आ गया? ज़ीरो। इस वाली लाइन में क्या है? Minus three plus zero plus fifteen, तो कितना आ जाएगा? ट्वेल्व। तो यहाँ से हो गया रेडी। अब इसी तरह से इधर लिखना है तो ये वाले जो बॉक्स हैं इनको ऐड यूँ ऐड कर दो, टेन और थ्री, यहाँ कितना हो जाएगा हमारा सेवन, टेन में से थ्री गया सेवन, ऐसे ऐड करो ज़ीरो, ऐसे ऐड करो फिफ्टीन में से सिक्स गया, यहाँ पर कितना आ गया नाइन। तो फाइनली हमारा डाटा रेडी हो चुका है, बस अब हमें ऐड करना है। चलो अब करते हैं, पहले इनको ऐड करते हैं डी एक्स वालों को। हाँ जी, एफ का टोटल, अब देखो एफ का टोटल चाहे यहाँ से करो चाहे एफ का टोटल आप यहाँ से करो, आपका बिल्कुल सेम आएगा। तो अब जैसे यहाँ अगर आप ऐड करते हो तो यहाँ से कितना आएगा सिक्स फोर टेन और वन ऊपर कैरी तो थ्री, थ्री और फाइव यहाँ कितना हो जाएगा आ, हमारा एट, एट और टू कितना हो जाएगा टेन, यानी कि टोटल इसका आ गया हंड्रेड। और अगर आप ऐसे भी ऐड करोगे ना तो ये भी हंड्रेड ही आएगा, यानी कि फिफ्टी टू और एटीन को जब आप ऐड करोगे तो हो गया सेवेंटी, सेवेंटी को थर्टी में जोड़ा तो कितना आ गया हंड्रेड। तो ये जो चीज़ बनी है ना, ये हमारी चीज़ क्या होती है एन। एन क्या होता है आपको बताया था, एन होता है आपका समेशन एफ। तो हमने एफ वाली लाइन को जोड़ा तो वो हमारा एन बन गया। ऐसे जोड़ो या ऐसे जोड़ो, ये एफ एक्स वालों की फ्रीक्वेंसी थी, ये वाई वालों की थी, तो हमारे पास तो भी टोटल दोनों से क्या आएगा हंड्रेड। एन की तो होगी बात, ठीक है। अब आगे चलो, अब इनको जोड़ कर आते हैं, इसको जोड़ो, इस वाली लाइन को जब जोड़ोगे ना तो इसका नाम क्या है एफ डी एक्स। तो जब इस लाइन को जोड़ोगे तो ये वाली चीज़ आपको क्या देगी समेशन एफ डी एक्स। तो जोड़ दो, माइनस का ट्वेंटी प्लस का ट्वेंटी सिक्स कितना आ जाएगा सिक्स, आ गई ये चीज़, यानी कि इसका जो सम है सिक्स आ गया। अब इधर से चलो एफ डी एक्स स्क्वायर वाली लाइन को जोड़ो, इसको जोड़ोगे तो ट्वेंटी और ट्वेंटी सिक्स कितना आ गया फोर्टी सिक्स, यानी कि ये आपका क्या रेडी हो गया summation F D x square. जब इस वाली लाइन को जोड़ोगे तो ट्वेल्व और फोर को जोड़ा कितना आ गया सिक्सटीन, तो ये आपकी कौन सी लाइन है एफ डी एक्स वाली, यानी कि ये क्या बन गया summation F D x D Y. तो आप जोड़ लिया ना हमने, तो हमारे पास समेशन एफ डी एक्स की भी वैल्यू आ गई, summation F D x square की भी आ गई और summation F D x D Y की भी आ गई। अब आप कहोगे summation F D x D Y की तो यहाँ पर भी है, देख लो यही आएगा, नाइन और सेवन कितना है सिक्सटीन, चाहे यहाँ से इसको ऐड करो चाहे यहाँ से ऐड करो सेम ही आएगा। तो आपकी ये क्या थी summation F D x D Y. अच्छा अब इनको जोड़ो, एफ डी वाई वाली लाइन को जोड़ो, थर्टी और माइनस का एटीन, तो जब ये जोड़ोगे तो कितना आ रहा है? ट्वेल्व। तो ये वैल्यू किसकी आई है? समेशन एफ डी वाई की। इसी तरह से जब इस लाइन को जोड़ोगे, इस लाइन को जोड़ोगे तो थर्टी और एटीन को जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा आपका? फोर्टी एट। तो ये लाइन क्या आ गई? Summation F D Y square. अब ये सारा डाटा मैं नोट कर लेती हूँ, बस फिर अपने फॉर्मूले में पुट करेंगे, आंसर आ जाएगा। अब देखो मैंने सारा डाटा नोट कर लिया कि हमारा समेशन एफ डी एक्स कौन था, समेशन एफ डी एक्स स्क्वायर कौन था, समेशन एफ डी वाई कौन था, summation F D Y square कौन था, summation F D X D Y कौन था। तो बस अब सारी वैल्यूज पुट कर देती हैं। एन कितना है? Hundred. F D X D Y की वैल्यू कितनी है? सिक्सटीन। फिर पीछे माइनस एफ डी एक्स की वैल्यू कितनी है? देखो एफ डी एक्स की वैल्यू है six. Okay, F D Y की वैल्यू कितनी है? ट्वेल्व। एन की वैल्यू कितनी है? Hundred. F D X square की वैल्यू कितनी है? फोर्टी सिक्स। फिर माइनस एफ डी एक्स कौन है? सिक्स, इसका होल स्क्वायर, फिर अंडर रूट। एन कौन है? Hundred. F D Y square कौन है? Forty eight minus F D Y कौन है? ट्वेल्व, इसका होल स्क्वायर। बस अब सॉल्व कर देते हैं। यहाँ आ रहा है मेरा सिक्सटीन हंड्रेड, सिक्स और ट्वेल्व की मल्टीप्लाई करी सेवेंटी टू, और यहाँ सॉल्व किया, यहाँ आ गया मेरा फोर्टी सिक्स हंड्रेड और माइनस में कितना आ गया थर्टी सिक्स, इधर फोर्टी एट हंड्रेड और यहाँ कितना आ गया वन फोर्टी फोर। अब इन दोनों को माइनस कर देते हैं, इन दोनों को माइनस किया तो ये आ गया और यहाँ से हमारा रूट आ गया फोर फाइव सिक्स फोर और यहाँ से इन दोनों को लेस किया तो ये हमारा आ रहा है, कैलकुलेटर से करना है फोर सिक्स फाइव सिक्स, ठीक है। नाउ अब हम क्या करेंगे, बस इन दोनों के रूट निकाल लेंगे, इसका भी रूट और इसका भी रूट, जो रूट आएगा उनकी आपस में मल्टीप्लाई कर देना, तो यहाँ से आ गया ये। और फाइनली जब हमने इन दोनों को डिवाइड कर दिया तो आंसर आ गया ये जीरो पॉइंट थ्री थ्री। तो हमारा क्वेश्चन कंप्लीट। तो हमने अपना calculation of coefficient of correlation group data में कैसे करना था वो सीखा, ठीक है। तो आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना। बाय।